दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि insurance policy कितने टाइप की होती है। दोस्तों, insurance policy आठ टाइप की होती है, जो आपको प्रोटेक्शन के साथ साथ रिटर्न भी देती है। डिपेंड करता है कि आप किस टाइप की पॉलिसी अपने लिए लेते हो। तो आइए जानते हैं इन सभी टाइप की पॉलिसी के बारे में, जिसमें पहली पॉलिसी है term insurance policy. Term insurance plan एक फिक्स समय के लिए होता है, जैसे 10 साल, 20 साल, 30 साल। इस टर्म प्लान में मैच्योरिटी बेनिफिट नहीं होता है, लेकिन यह पॉलिसी दूसरी पॉलिसी के मुकाबले सस्ती होती है। यदि टर्म इंश्योरेंस के बीच में पॉलिसी धारक की मृत्यु हो जाती है तो इस उस कंडीशन में तय रकम नॉमिनी को दे दी जाती है। सेकंड पॉलिसी है एंडोमेंट पॉलिसी। इस पॉलिसी में बीमा और निवेश दोनों होते हैं। इस पॉलिसी में एक फिक्स नियत समय के लिए रिस्क कवर होता है। निर्धारित सालों के पूर्ण होने के बाद पॉलिसी की मैच्योरिटी पॉलिसी धारक को दे दी जाती है। Third policy money back insurance policy. दोस्तों, इस पॉलिसी में भी बीमा और निवेश एक साथ ही किया जाता है। यह पॉलिसी भी एंडोमेंट पॉलिसी के समान होती है। फर्क सिर्फ इतना है कि इस पॉलिसी में आपको कुछ कुछ सालों में मनी बैक दिया जाता है और यदि टर्म के दौरान पॉलिसी धारक की मृत्यु हो जाती है तो पूरा पैसा नॉमिनी को दे दिया जाता है। फोर्थ पॉलिसी आजीवन life insurance प्लान। दोस्तों, मेरे हिसाब से तो यह सबसे अच्छा प्लान है। यदि आपने यह प्लान ले लिया तो आपको जीवन भर का प्रोटेक्शन मिल जाता है, आपकी आपके परिवार को लेकर सारी चिंताएं दूर हो जाती हैं। दोस्तों, इस पॉलिसी का कोई भी टर्म नहीं होता है। पॉलिसी धारक की मृत्यु होने पर नॉमिनी को पूरा बीमा क्लेम दे दिया जाता है। दूसरी अन्य insurance policy में उम्र की एक सीमा निर्धारित होती है, आमतौर पर पैंसठ सत्तर साल, जिसके पूरा होने के बाद नॉमिनी डेथ क्लेम नहीं ले सकता। लेकिन आजीवन life insurance में पॉलिसी धारक की मृत्यु कितने भी ज़्यादा सालों बाद, पिचानवे या सौ साल कितनी भी उम्र में होती है तो नॉमिनी को डेथ क्लेम दिया जाता है। Fifth policy child insurance policy. दोस्तों, यह प्लान स्पेशली बच्चों के लिए डिजाइन किया गया है, यानी ये प्लान बच्चों की शिक्षा के खर्च और अन्य जरूरतों की पूर्ति के हिसाब से बनाया गया है। सिक्स पॉलिसी रिटायरमेंट पॉलिसी। इस प्लान में life insurance कवर नहीं मिलता है। यह एक टाइप का रिटायरमेंट सॉल्यूशन प्लान है, यानी पेंशन प्लान है। इसमें आप एक रिटायरमेंट फंड बना सकते हैं। तय की गई एक अवधि के बाद आपको या आपके ना रहने पर आपके नॉमिनी को पेंशन के रूप में
एक निश्चित रकम मिलती रहेगी।
यह भुगतान अपने अनुसार महीने, छः महीने या साल भर में भी हो सकता है। Seven policy saving and investment plan. यह प्लान बीमा लेने वाले या उसके फैमिली के भविष्य के खर्चों के लिए बनाया गया है। यह plan short term, long term दोनों प्रकार का होता है। इस प्लान में सेविंग और इन्वेस्टमेंट दोनों होता है। यह प्लान फैमिली के भविष्य में आने वाले खर्चों को मैनेज करने के लिए बेस्ट प्लान है। Eight policy यूलिप पॉलिसी, इस प्लान में भी प्रोटेक्शन और निवेश दोनों होता है। एंडोमेंट और मनी बैक में मिलने वाले रिटर्न काफ़ी हद तक फिक्स होते हैं, लेकिन यूलिप में ऐसा नहीं होता। यूलिप में रिटर्न मिलने की कोई गारंटी नहीं रहती, क्योंकि इसमें निवेश किया हुआ पैसा शेयर या बॉन्ड में लगाया जाता है। इसमें म्यूचुअल फंड की तरह आपको यूनिट दे दी जाती है, लेकिन रिटर्न हमेशा मार्केट के उतार चढ़ाव पर निर्भर होता है। लेकिन आप इसमें यह तय कर सकते हैं कि कितना पैसा शेयर मार्केट में लगाना है और कितना बॉन्ड में लगाना है।